हेलो दियर स्टुडंस, गूड मॉरिंग, आम यूर एलकेजी टीचर प्रों तरना इंग्लिश वीडियो स्कुल सो स्टुडंस, आज का अमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश और इंग्लिश में अभी हम लेटर सिख रहे हैं तो आगे हमने कौन-कौन से लेटर हम इसीख लेए है, लेटर ए, लेटर बी, लेटर सी, लेटर डी, एड़ अभी हम सिखेंगे डी के बाद वाला लेटर ए, ओके, तो चलो स्टुडंस, सबसे पहले आप अपनी शंशाइन की बुख निकालो, एंट ओपन यो बुख, पेस न और निकाला है और आज हम इसी पेस में अपना वर्थ करेंगे, ओके, तो चलो हम देखते हैं कि इस पेस में क्या-क्या है, ओके, सबसे पहले हम सिख रहा है लेटर यज़र ए, ओके, तो हम देखेंगे अभी कि लेटर ए से कौन-कौन से वर्थ और कौन-कौन से small lettering तो e से क्या होता है जैसे a से apple, b से ball, c से cat, d से dog वैसे e से elephant e से elephant e for elephant तो e का sound क्या होता है e तो अगर आप इसको sound के साथ बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे e for e elephant आपको भी मेरे साथ बोलना है और साथी साथ प्रेक्टिस भी करनी है चलो अभी elephant के बाद कुन सा बना picture आता है वो हम देखते हैं तो देखो e for elbow मतलब कि आपका जो hand है उसका यह जो part होता है इसको हम बोलते हैं elbow e for elbow और इसको सामके साथ कैसे बोलेंगे e for a elbow okay now अभी next के दिखते हैं what's the picture आएगा next है यहां पे दिखो यहां पे है lg okay so e for lg e for lg और इसको सामके साथ कैसे बोलेंगे बोलो चलो yes e for f f lg okay now अभी next के दिखेंगे तो देखो students यहां पे यह कुन सा picture है यह है egg okay e for x e for x कि यह कितने सारे एग है दिखो यहां पे तो इसको हम बोलेंगे eggs okay e for x okay students तो अभी यह आपको अच्छे से revision करना है okay और चलो एग बार हम अभी book में से revision करते है so students चलो देखो यहां पे हम letter e सिख रहे है तो first वाला यहां पे picture कुन सा है elephant elephant so e for elephant e for elephant now second हमने कुन सा picture देखा था इसमे elbow यह वाला आपके hand के part वाला elbow okay e for x e for x तो students आपको यह पूरा पेस अच्छे से लग करना है और साथ ही साथ e की sound भी बोलनीगे okay तो अच्छे से अपना बब करना thank you